गाइस गुड मॉर्निंग वेलकम बैक टू माइ चैनल गाइस तो आज मैं आपसे शेर करूंगे मेरी फूट केर रूटिन बहुत दिनों से मैंने कुछ वीडियो अप्टोर नहीं किया था तो सोचे कि चलो आज मैं अपना फूट केर रूटिन आप लोगों से शेर कर देती तो यहां पर मैं दिखा रही थी कि मैं अपने हेर को रिमोग कर चुके थी और अब यह नेल पॉलिश मैं रिवोग करने वाले थी है नेल पॉलिश रिमोबर से और मेरे राइट हैंड में था कॉटन तो चलिए ज्यादा बाते नहां करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते ह आप लोग इन तक ज़रूर बने रहें अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को कर लिजिए सबस्क्राइब और साथ में नोटिफिक्रिक्रिक्शन बॉल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लिजिए ताकि मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड करूं तो आपके पाल इसलिए शुरू करते हैं तो अवी मैं कॉटन के मज़द से निल पालिश को रिमोप कर रही हूं मैं बेशिक लगाना भूल जाती हूं बार बार इसलिए निल पालिश रिमोप करने में थोड़ा टाइम लग जाता है और दो तीन लेयर तो होई जाता है इसलिए भी रिमोप करना थोड़ा लेट होता है अगर इसको मैं अलमोनियम फाइल की मज़द से कॉटन को निल पालिश रिमोपर मैं अगर डिप करके रग दूँगी कुछ देर तक तो आशा नहीं होती है लेकिन मैं वैसे नहीं हाथ की मदसरी जल्दी से कर लूँगे अब मुने पूरा निल पालिश को रिमोप कर लिया है और जो थोड़ा बहुत काला काला अब लोग को दिखाई दे रहा है वह आलता जब लगाती हूं तो वह सब घुच जाता है नेल के अंदर तक आशा काला हो जाता है और यह मैंने ले लिया है एक बड़ा आशा वोल में गरम पानी बहुत कर नहीं है मेरा स्कीन जितना तक शहन कर सकता है उतना ही गुंगुना पानी है अब मैं इसमें अपने प्यार को डिप करूंगे अब इस गुंगुना पानी में मैं डालूंगी मेरी शैंपू ताकि जो गंदा पैर में रहेगा तो टिप करने के बाद वो सब निकल आएगा अब कुछ देर तक ऐसे मैं रखूंगे अपने पैर को ताकि बहुत सॉफ्ट हो जाए और जितने गंदा है सब बहार निकल आए अब मैं लूफा के मदश से अपने पैर को नेल को सबको अच्छे से क्लीन कर लूंगे अब मेरी जितने भी देट शिल्स है उसको मैं किसी स्केट सब निकाल दूंगे और यह है मेरा डियाइवाइड फिर स्क्रवर तो इसको मैं पानी की मतबसे थोड़ा गीला करके और अपने फिर पर एपलाई करूंगे अच्छे से मसाज करूंगे अब मैंने पानी से अच्छे से नामल पानी से अच्छे से धो लिया है और टावल के मदद से ट्राइ कर रही हूं अपने फिट को उसके बाद मैं एपलाई करूंगे डियावल मॉस्टराइजर और आप मारकर से खरेती हुई मॉस्टराइजर भी अपने पैर पी एपलाई कर सकते हैं मॉस्टराइजर एपलाई करने से आफकी फीट बहुत सॉप स्मूथ और शिलक शायनी रहेगी और जो ट्राइब हो गया है वह मॉस्ट भी आजाएगी मैं कोशिश करती हूँ कि इस विंटर में मैं अब इवरीडे नाइट में इस मॉस्टराइजर को अपने हिल्स पे पैर पे पूरे जगार लगा के शॉक्स पैन के शो सकूं तो मैं नाइट में यह करती हूं लोग भी जरूर कीजिए इससे आपके पैर बहुत ही सॉफ्ट औ और हिल्दी रहेगा अब आवे हैं निल पॉलिश के बारी तो मैं फस्ट फॉस्ट फॉल एप्लाइट कर लोंगे वेसिक उसके बाद में निल पॉलिश को एपलाइट करूंगे तो यहां पर मैंने निल कट नहीं किया है और कोई क्यूट को भी नहीं निकाला है क्यूंकि निल्स में बढ़ा रही हो और फिर्ट फॉस्ट मुशे ठीक से आता नहीं है निकालना इसलिए उस दोनों को मैंने स्कीप कर दिया है तो तो मैं अप्लाइट कर जो मेरे निल्स पे रिड कलर कर निल पॉलिश है ऐसी मैं करते हूं अपने फीट केर रूटेट मुंत में एक बार जरूर आप लोग कर से करते हैं जरूर कॉमन करके बताना वीडियो अगर अच्छी लेगेगा तो लाइक कर देना मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना इस वीडियो को बहुत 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 सारा सब यार देना शेयर करना मैं मिल दी हूं मेरे नेक्स वीडियो पर तब दे के लिए बाहाइए